हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रिया, स्वागत करती हूँ आपके अपने channel baby and mom lifestyle में। फ्रेंड्स, बहुत लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे कि मेरा बच्चा बैठ नहीं पाता है, कब से बैठना स्टार्ट करेगा। बहुत सारे उनके मन में डाउट थे, तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में मैं आपको तीन चीज़ें बताऊँगी। बच्चे को कब से बैठना स्टार्ट करना चाहिए, सेकंड क्वेश्चन है वो क्या साइन होते हैं जिससे हमें समझना चाहिए और इसके बाद उन्हें बैठालना स्टार्ट करना चाहिए। थर्ड क्वेश्चन है बच्चे को कैसे बैठाना है और किन बातों का ध्यान रखना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ताकि बच्चे की कमर कभी ना झुके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन, बच्चे कब से बैठना स्टार्ट करते हैं? फ्रेंड्स, वैसे तो बच्चे पाँच से आठ महीने के जब होते हैं तब से ही बैठना स्टार्ट कर देते हैं, बट हर बच्चे का टाइम अलग होता है। जो बच्चे पतले दुबले होते हैं वो फाइव टू सिक्स मंथ के बाद से बैठना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन जो बच्चे मोटे होते हैं उन्हें बैठने में दस से बारह मंथ का भी टाइम लग सकता है। तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। सेकंड चीज़, आप कैसे समझें कि अब आपको अपने बच्चे को बैठाना स्टार्ट कर देना चाहिए? तो फर्स्ट चीज़, जब बच्चा अपनी गर्दन संभालने लगे। जी हाँ फ्रेंड्स, जब बच्चा अपनी अपर बॉडी का वेट लेने के लिए तैयार हो रहा है तभी आपको ये समझना चाहिए कि हाँ, अब मेरे बच्चे के बैठालने का टाइम हो गया है। बच्चे की मालिश करने के बाद में उसे ऐसे हाथों से पकड़कर जब हम लोग उठाते हैं तो वो खुद भी उठने की कोशिश करे, यानी कि बच्चा खुद अपनी बॉडी को ऊपर की तरफ खींचता है। आप सपोर्ट दे रहे हैं पर फिर भी वो खुद भी कोशिश करता है, तो आपको समझना चाहिए कि हाँ, ये साइन है बच्चे के बैठालने का। नेक्स्ट चीज़ आप किससे समझ सकते हैं, जब बच्चे को आप टमी टाइम देते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो बच्चा क्या करता है, क्राउल करता है, धीरे धीरे आगे खिसकने की कोशिश करता है बट पीछे को खिसक जाता है। होता ऐसा ही है कि बच्चे आगे स्टार्टिंग में कोशिश करते हैं खिसकने की, लेकिन पीछे ही खिसकते हैं। ऐसे में फ्रेंड्स वो अपने हाथों के सपोर्ट से अपर बॉडी को उठाने की कोशिश करते हैं ताकि वो चलना सीख सकें, रेंगना सीख सकें। तो ये भी एक साइन होता है बच्चे के बैठालने का। नेक्स्ट जो चीज़ है कि बच्चे की कैसे हेल्प करें और बच्चे को कैसे बैठालना स्टार्ट करें और क्या-क्या प्रिकॉशन होते हैं, तो ये चीज़ मैं आपको बताऊंगी और ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। बच्चे को कुशन की हेल्प से बैठालना स्टार्ट करें। बच्चे को स्टार्टिंग में हमेशा सपोर्ट देकर ही बैठा लें और जब भी आप बच्चे को बैठा लें आप उसके पास ही रहें। ऐसा ना हो कि आपने अपने बच्चे को बैठाल दिया है सपोर्ट देकर और आप वहाँ से चले जाएं।
अगर आप चले जाएंगे तो हो सकता है बच्चा आगे की तरफ गिर जाए। फ्रेंड्स, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब बच्चा थोड़ा-थोड़ा क्राउल करने लगे तभी से आप उस पर थोड़ा एक्स्ट्रा ध्यान देने की ज़रूरत है। हमेशा उसके आसपास रहें, यानी बच्चे को अकेला कभी नहीं छोड़ना है। स्टार्टिंग में जब भी आप बच्चे को बैठाना स्टार्ट करें, दो से तीन मिनट ही बैठा लें। भले ही दिन में दस बार आप उसकी इसी तरीके से प्रैक्टिस करा सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा आपको बैठाना नहीं है। एक हफ्ते बाद आप ये टाइम बढ़ा दीजिए, पाँच मिनट कर दीजिए और इसी तरीके से धीरे-धीरे आप टाइम भी बढ़ाते रहिए और उसकी बैठने की प्रैक्टिस भी होती रहेगी। फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में ज़्यादा देर अगर आप बच्चे को बैठा लेंगे ना तो इससे क्या होगा, बच्चे की कमर पर जोर पड़ेगा और जब कमर पर प्रेशर पड़ेगा ना तो इससे बच्चे की जो कमर है वो बैंड हो सकती है, झुक सकती है, मुड़ सकती है। तो आपको बच्चे को ज़्यादा देर नहीं बैठालना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट चीज़ है फ्रेंड्स, जब भी आप अपने बच्चे को सॉलिड फूड देना स्टार्ट करते हैं, सिक्स मंथ के बाद बच्चे को हमेशा सॉलिड फूड देना लोग स्टार्ट कर देते हैं, तभी से आप बच्चे को अपनी गोद में बैठाकर खाना खिलाएं। जी हाँ फ्रेंड्स, गोद में बैठाकर बच्चे को खिलाने से बच्चे हेल्थी भी होते हैं, मोटे हो जाते हैं। और बच्चे को कभी भी लेट कर और चम्मच से उसे खिलाते रहें, इस तरीके से आप कभी ना करें। बच्चे को लेट कर खाना नहीं खिलाना है, इससे बच्चे के गले में खाना फंस सकता है। और बैठाल कर अगर बच्चे को खिलाएंगे तो बच्चे की बैठने की भी आदत हो जाएगी, उसकी प्रैक्टिस भी होगी। लेकिन इसमें भी आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो फीडिंग चेयर आजकल आ रही हैं, टेबल और चेयर, उस पर ज़्यादा देर तक बच्चे को बैठा कर मत खिलाएं, क्योंकि बच्चे क्या होते हैं, बहुत धीरे-धीरे खाते हैं और उन्हें टाइम लगता है। तो थोड़ी देर बैठा लिए, खिलाइए, इसके बाद उसको लिटाइए, इसके बाद फिर से बैठा लिए, खिलाइए। चेयर पर नहीं तो अपनी गोद पर बैठा लिए, इस तरीके से उसे खाना खिला सकते हैं। फ्रेंड्स, सुनने में ये बहुत छोटी-छोटी बातें हैं, हो सकता है आपको पहले से ही मालूम हो, लेकिन बताना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, क्योंकि यही छोटी-छोटी बातें कभी-कभी इग्नोर कर देते हैं और बच्चों के साथ में बहुत बड़ा हादसा हो जाता है। तो I hope friends ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। थोड़ा बहुत भी अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके के वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।